आये छेत्र में सफलता मिलेगी तथा आपका जीवन स्वार्थख होगा। देवियों और सोजनों, देश के सभी नागरिकों तो स्वास्तो सेबाप पहुंचाने के लिए भारत स्वर्का निरंतर प्रयास कर रही है। पिछले एक दसत में देश बासियों को इनिवर्शाल हेल्थ कवरेज प्रदान करने के लिए उनेक कदम उठाएगे हैं। आयुस्मन भारत जोजना के अंतरगत आप 17 वर्षा से अधिक उमर के नागरिक भी लाभानित हो रहे हैं। प्रदान मंत्री भारतियों जोन ओसोदियों परियोजोना से लोगों को सस्ती और गुणवत्ता प्रणव दवाई उपलवध हो रही है। पिछले दोस वर्षों में मेडिकाल कलेजेस और अंबीबेस तो था पीजी की सीटों में भी बढ़तरी हुई है। नई एम्स भी स्थापित किये गए हैं। एम्स संस्तान कोम खर्चों में अच्छी हेल्थ क्या सार्विसेस अभंग मेडिकाल एजुके संदेने के लिए जाने जाते हैं। एम्स संस्तानों के साथ देशबासियों को विश्वास जुड़ा हुआ है। इसलिए बहुत बड़ी संद्धा में लोग दूर दूर एवंग एम्स के इलाज करने के लिए आते हैं। जिस डाक्टर के साथ एम्स का नाम जुड़ा होता है। उसके प्रती मरीजों में संमान की भावना बढ़ जाती है। मुझे ये जानकर होर्ष होती है कि एम्स राइपूर भी इसी परोंपरा का को आगे बढ़ा रहे हैं। बर्ष 2012 में स्तापित इस संस्थान ने अपनी कुछ बर्षों की यात्रा में ही बहुत प्रतिष्टा और जीत की है। इसके लिए इस संस्थान से जुड़े सभी लोगों को में बहुत बहुत सराना करती हूं। मुझे बताया गया है कि जी किस्सा एवं लोग परिलान के लिए एम्स राइपूर द्वारा कई कार्यों किया जा रहा है। ये संस्थान राष्ट्य और गंतराष्ट्य सोह्यों के साथ कूपोशन का ओल्मुनोल करने के लिए कार्या कर रहा है। यहां के सिक्ल सेल क्लिनिक में मरीजों को इलाज प्रदन किया जाता है। सिकल सेल मरीजों की पेहंचान के लिए जागरुकता सीवीर भी आयोजीत किये जाते हैं। हम एक ऐसे दोर से गुजर हैं, जिसमें आधुनिकतों टेकनोलोजीज हमारे जिवन को बहुत तेज गती से प्रभाबित कर रही हैं। सुदूर चेत्र की लोग के कल्नान के लिए इन आधुनिकतों टेकनोलोजीज का उपयोग किया जा सकता है। यह वर्ष की बात है कि एम्स राइपूर इस दिसा में प्रयासरत है। मुझे बताया गया है कि एम्स राइपूर अर्टिफिचल इंटलिजेंस वंचालिस्ट क्लिनिकल डिसिशन सोपर सिस्टम पर काम कर रहा है। इसके माज़्धम से दूर दोराज के चेत्र के डक्तरों को अपात कालिन स्थितियों में रियल टाइम मदद प्रदान की जाएगी। एम्स राइपूर द्वारा किये जा रहा है। इन कार्या से समुदाइक स्वास्त में सुधार होगा। तो था नागुरिकों का जीवन बेहतर होगा। मुझे आशा है कि आने वाले समय में ये संस्तान जोनहित के कार्यों में और बेहतर होगा। प्रियोब इद्धार्थियों। हमने बर्ष दो हजाजा सो चालिस तक एक बिक्सित राष्ट्रों बनने का लख्य रखा है। आपकी पिढ़ी के द्वारा ये कार्यों इस राष्ट्रों संकर्प को सिध्ध करने में निन्नायोक भूमिका निभाएंगे। आपको बन्चित बर्गों की सेवा के कार्यों को प्राथमत्ता देनी होगी। जो लोग साधन संपन्नो होते हैं उनके पास अनेक बिकल्प हो सकते हैं। लेकिन बन्चित बर्गों की आसाय आप पर ही टीकी होती है। इसलिए मेरी आपको सला है कि सभी लोगों की विशेसकर असाय लोगों की सेवा में आप हामेशा तपतर रहेंगे। विद्धाथियों जीवन से पेशवार जीवन में कोदम रखना एक महत्तोपुनों बदलाओ है लेकिन आप अपने ग्यान को बढ़ाते रहने का उस्साहों हमेशा बनाए रखे हमेशा कुछ नाया सिखने का भवना आपके लिए लाबदायोग होगी आपने कोशोल का विकास करते रहें एमस के डक्तरों और विद्धाथियों से ए असा की जाती है कि आधुनिक पध्धोतियों को अपनाने के लिए हमिशा सख्रिय रहना चाहिए प्रियो विद्धाथियों मैं और एक महत्तो पुर्ण बात पर आपका ध्यान अकर्षित करना चाहूंगी कोई अपसर पर आप तोनाव पुर्ण बातावरण में सेवा कारियों करेंगे आपने स्वास्त की उपेख्या ना करें उसका ध्यान रखें मरीजों में विशसनियता बढ़ाने एवंग उनका बेहतर इलाज कारने के लिए आपका स्वास्त रहना तो था स्वास्त दिखाना और चन्त आवस्वक्ते मैं आशा करती हूं कि आप जिबन पर जन्त स्वादाचार एवंग अच्छे कार्या से आपने माता-पिता, संस्थान एवंग देश की किर्तिमन बढ़ाते रहेंगे मैं आशा भी करती हूं कि आफ सभी सफल एवंग स्वार्तक जिबन है तो आशिरबात में भी देती हूं धन्यवाद